नए साल के आगमन के बाद लोग तरह तरह से इसकी खुशियां मना रहे हैं बॉलिवुड में इंदिनों स्टार्स केट्स खुद का घर खरीदने की खबरों को लेकर लाइम लाइट बटो रहे हैं एक तरफ जहां पहले जानवी कपूर और रतक लौशन के नए घर लेने की खबर सामने आई वही अब इसलेस में बॉलिवुड की रज्जो यानि सोनाक्षी सिनहा का नाम भी जुड़ चुका है जिन्होंने हाली में मुंबई के पौश इलाके में चार बीच्च के का अलिशान अपार्टमिंट खरीदा है दरसल खबरों की माने तो सोनाक्षी सिनहा ने अपना घर मुंबई के बैंडरा इलाके में खरीदा है ये जगह मुंबाई की सबसे पॉष जगाहों में से एक है जब सुनाक्षी सिनहा से उनके घर के बारे में पूछा गया तो सुनाक्षी ने एक लीडिंग टैबलोईट से बातचीत करते हुए कहा की ये मेरे सपना पूरा होने जैसा है मैं चाहती थी कि जब मैं 30 साल की हो जाओं तब मेरे पास मेरा खुद का एक घर हो हाला कि इसे पूरा होने में थोड़े जादा साल लग गए लेकिन मैं कुछ हूँ कि आखिरकार ऐसा हो सका सुनाक्षी सुना अपने माता पिता और भाईयों के साथ जुह स्तेत अपने बंगले रामायन में रहती है अपना नया घर खरीदने के बाद भी वो वही रहेंगी क्योंकि उन्होंने अपना घर सिफ अपना सपना पूरा करने के लिए लिया अपने ममी पापा के घर को छोड़ने की कोई प्लाननिक नहीं है उन्होंने कहा मुझे घर में परिवार के साथ मैं मज़ा आता है और हाल फिलाल में मेरा यहां से शिफ्ट होने का कोई प्लान नहीं है यह गर मैंने अपना ख्वाप पूरा करने और इंवेस्जम настолько करीदा है आपको बता दे कि बीटे साल दिवाली के मोखे पर सुनाकषी सिना ने अपने आलिशान बंगले रामायन में उनके पुराने परस्नल फ्लोर के अंदर नए डिजाइनों का लूक दिया था सुनाक्षी ने अपने पारिवारिक बंगले रामायर में अपनी नीजी मंजल को पूरी तरह से बदल दिया आप भी कहेंगे कि सुनाक्षी न अपने फ्रोर को कितना शांदार सजाया है और उनके इस घर के नए लोग को देखकर हर कोई हैरान है मर्शूर डिजानर रूपिन सोचिक ने अपने डिजाइन से सुनाक्षी के घर को बेहदी खुबसूरत बना दिया और उन्हें अपने लिए टॉप फ्रोर का नया डिजाइन मिला था सुनाक्षी के नए डिजाइन को बहुती फंक्शनल स्पेस में तयार किया गया है सुनाक्षी के जुहू वाले घर की डिजाइनिंग काफी अलिकेंट रखी गई है जिसमें उनका इंटीर हवादा पैलेट जैसे बनाये गया है जहां फरनीचर का हर समान देखने बनता है घर में सुनाक्षी के इंटीरियर को बहुत शांदार लुक दिया गया है हर चीज की डेकुरेशन को बहुत खास रखा गया है वर्प फरन्ट की बात करें तो सुनाक्षी सिना जल्द ही फोस टू में नजर आने वाली है इस फिल्म में आक्ट्रिस जॉन इब्राहिम के साथ मुख्य भूमिक आदा करते हो दिखाई देंगी इसके लावा सुनाक्षी सिना भुज दा प्राइड ओफ इंडिया में भी नजर आएंगी इसके बाद उन्होंने रीमा कागती की फिल्म को साइन किया है जिसका नाम फॉलन है इस फिल्म में वह सक्त मिजास पुलिस अफसर के किदार में दिखाई देंगी इसके लावा भी वह एक बड़े आक्चे के साथ वेब फिल्म साइन कर चुकी है इस तरह से सुनाक्षी सिनाहा का पूरा फोकस अभी OTT जगात में बड़ा करिश्मा करने का है Bureau Report E24 अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूले ताकि आप इंटर्टेंडमेंट की कोई भी खबर मिस ना करें चाहे बॉलिवड और टीवी से जुड़ी बिग न्यूज हो या स्टार्स का लाइफस्टाइल बी टाउन की कोई पार्टी हो या सेलिबिटीज की डेटिंग फिल्म और टीवी इंडस्ट्री की गॉसिप हो या कॉंट्रोवर्सीज हर वीडियो मिलेगा E24 पर तो फिर धमाकेदार इंटेटेंडमेंट के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है E24